Hi guys, welcome to Study Skill Success. NEET UG 2023 जिसका एग्जाम सेवन्थ ऑफ मई को है, उसके जो रजिस्ट्रेशन है वो अब तक स्टार्ट हो जाने चाहिए थे आपकी exam date के अकॉर्डिंग, क्योंकि लास्ट ईयर से हम देखते आए हैं जितना टाइम आपकी exam date और रजिस्ट्रेशन के बीच रहता है उस टाइम के अकॉर्डिंग आपके जो रजिस्ट्रेशन है वो फर्स्ट या फिर सेकंड वीक ऑफ फरवरी को स्टार्ट हो जाने चाहिए थे। अब स्टार्ट नहीं हुए तो स्टूडेंट्स के मन में एक डाउट बना है कि क्या नीट एग्जाम postpone होगा। लेकिन मैं मेरे अकॉर्डिंग अगर बताऊं तो postponement के जो चांसेस है वो काफी ज्यादा लो है। क्यों लो है? क्योंकि चाहे आप गवर्नमेंट को ले लीजिए, चाहे आप मेडिकल, अ, जो अथॉरिटीज है उनको ले लीजिए, वो कोशिश कर रही हैं कि जैसे एग्जाम आज से तीन चार साल पहले होते थे, जिस स्केड्यूल में होते थे, जिस डेट को होते थे, उसी डेट को करवाए जाए और इसी के अकॉर्डिंग जितने भी एग्जाम्स है वो प्रॉपरली अपने टाइम से जो है वो करवाए जा रहे हैं। इसके लिए, इसीलिए जो आपका नीट के postponement के चांसेस है वो काफी ज्यादा कम हो जाएंगे। अब किस दिन से पहले आपके फॉर्म जारी हो जाएंगे, कब से आपका रजिस्ट्रेशन फॉर्म स्टार्ट होगा और किन किन डॉक्यूमेंट्स को आपको रेडी रखना है, इसके ऊपर डिटेल में डिस्कस करेंगे। वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है तो वीडियो को लास्ट तक आप जरूर देखिएगा, ठीक है। तो पूरा डिस्कस करते हैं। अब जैसा कि मैंने आपको पहले भी वीडियो में बताया था कि टाइम के अकॉर्डिंग आपके जो रजिस्ट्रेशन है वो फर्स्ट या फिर सेकंड वीक ऑफ फरवरी में हो जाने थे, लेकिन क्यों नहीं हुए, इसके पीछे का रीजन जो मुझे लगता है वो है सीयूईटी का रजिस्ट्रेशन, जिसका एग्जाम भी एनटीए ही कंडक्ट करवाता है और नाइन्थ ऑफ फेब से सीयूईटी के जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हुए हैं। अब एक साथ दो एग्जाम्स के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करने के पीछे का रीजन ये होता है कि सर्वर वगैरह डाउन ना हो जाए, तो इसके लिए नीट को थोड़ा डिले किया गया है और सीयूईटी को पुश किया गया है कि पहले आप अपने रजिस्ट्रेशन जो है वो कंप्लीट करवाइए। अब सीयूईटी के जैसे ही रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होंगे उसके बाद आपके नीट के जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट कर दिए जाएंगे। कब तक स्टार्ट कर दिए जाएंगे? तो मुझे ये लगता है कि होली से पहले, होली आपकी शायद आठ नौ की है, तो होली से पहले पहले आपके जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट कर दिए जाएंगे, क्योंकि उसके बाद हॉलीडेज आ जाएंगे, छुट्टियां आ जाएंगी, तो उस छुट्टियों के बीच में रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करना थोड़ा पॉसिबल नहीं होगा। और छुट्टियों के बाद अगर रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करते हैं थोड़ा जो है वो एनटीए लेट कर देगा अपने रजिस्ट्रेशन को लेकर, जो कि एनटीए बिल्कुल भी नहीं चाहेगा, ठीक है। तो होली से पहले रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो जाने चाहिए मेरे अकॉर्डिंग। होली से पहले रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होते हैं तो अप्रॉक्स अप्रॉक्स सेवेंटी डेज बचते हैं आपके एग्जाम को। उसके बाद थर्टी डेज में आपके रजिस्ट्रेशन का फर्स्ट फेज कंप्लीट होगा। आफ्टर फिफ्टीन डेज आपके करेक्शन वगैरह सारी प्रोसेस कंप्लीट करवा जाएगी, यानी कि फोर्टी फाइव डेज में आपके रजिस्ट्रेशन का जितना भी काम है वो कंप्लीट करवा दिया जाएगा। और उसके बाद और एडमिट कार्ड आने के बाद बीच में जो टाइम बचता है वो प्रॉपर टाइम आपको जो है वो मिल जाएगा। तो ये एक प्रॉपर टाइमिंग जो है वो बिल्कुल सेट बैठती है आपके एग्जामिनेशन के रजिस्ट्रेशन को लेकर, अगर एनटीए ऐसा करता है तो। अगर इससे भी एनटीए डिले करेगा तो शायद आपके एग्जाम पर भी इसका इफेक्ट पड़ सकता है। मैं ये नहीं कहूँगा postpone होगा, लेकिन हाँ एनटीए अपने रजिस्ट्रेशन की जो स्पीड है वो बढ़ा सकता है। यहाँ पर 30 डेज के अलावा आपको कम दिन मिल जाए, यहाँ पर 50 डेज के अलावा आपको 10 दिन ही दिया जाए, तो ये 45 डेज के जो रजिस्ट्रेशन है हो सकता है 30 डेज में कंप्लीट करवा लिए जाए, ठीक है, जो कि एनटीए बिल्कुल भी नहीं चाहेगा। लेकिन अगर मजबूरी हुई तो एनटीए इसमें करने में भी कोई दिक्कत नहीं है। फिलहाल आपके एग्जाम्स की अगर बात की जाए तो वो सेवन्थ ऑफ मई को ही होना है, इसमें कोई भी दो राय जो है वो नहीं है, ठीक है। बाकी बात रही डॉक्यूमेंट्स की, उस पर अलग से मैं वीडियो बना चुका हूं, आप सर्च कीजिए required documents for NEET 2023 study skill success, आपको वीडियो मिल जाएगी। वहां से आपके जितने भी रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट है वो आप देख सकते हैं और पहले से ही तैयार करके रखिए। और जैसे ही रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होता है चैनल पर उसकी इंफॉर्मेशन आपको दे दी जाएगी, तो उसके अकॉर्डिंग आपके पास अगर डॉक्यूमेंट्स पहले से रेडी हैं तो जल्दी से आप अपने रजिस्ट्रेशन प्रोसेस को कंप्लीट करके वापस से अपनी स्टडी पर जो है वो कंसंट्रेट कर सकते हैं। तो ये रही पूरी डिटेल्स। बाकी इसके रिगार्डिंग कोई भी ऑफिशियल स्टेटमेंट आती है एनटीए की तरफ से या फिर मेडिकल एजुकेशन की तरफ से, उसकी जानकारी आपको टाइम टू टाइम चैनल पर दे दी जाएगी, ठीक है। बाकी मिलते हैं यार नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड लक। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good luck and have a nice day.